नमस्कार, आप देख रहे हैं Jansatta डॉट कॉम। बाज़ीगर, गुप्त, कभी खुशी कभी गम, कुछ कुछ होता है, माय नेम इज़ खान और फना जैसी सुपरहिट फिल्मों में काम करने वाली बॉलीवुड की मशहूर अदाकारा काजोल का आज जन्मदिन है। 5 अगस्त 1974 को मुंबई में जन्मी काजोल को अभिनय की कला विरासत में मिली। काजोल के पिता निर्माता शोमु मुखर्जी और उनकी मां बॉलीवुड की मशहूर अदाकारा रह चुकी तनुजा है। काजोल की मौसी नूतन ने भी बॉलीवुड में कई बेहतरीन फिल्मों में काम किया है। काजोल की छोटी बहन तनीषा है। घर में फिल्मी माहौल रहने के कारण काजोल अक्सर ही अपनी मां तनुजा के साथ शूटिंग देखने जाया करती थी, जिस कारण काजोल का रुझान फिल्मों की ओर बढ़ा। काजोल ने अपने करियर की शुरुआत फिल्म बेखुदी से की। अब्बास मस्तान को इस फिल्म में काजोल का किरदार इतना पसंद आया कि उन्होंने काजोल को अपनी फिल्म बाज़ीगर में साइन कर लिया, जो कि सुपरहिट साबित हुई। शाहरुख और काजोल की जोड़ी को बॉलीवुड की सबसे शानदार कही जाने वाली जोड़ियों में से एक माना जाता है। शाहरुख ने काजोल के साथ माय नेम इज़ खान, दिलवाले दुल्हनिया ले जाएंगे, कुछ कुछ होता है, कभी खुशी गम जैसी फिल्मों में काम किया है। वहीं फिल्म गुप्त के लिए काजोल को बेस्ट नेगेटिव रोल के लिए फिल्म फेयर अवार्ड भी दिया गया। काजोल को बेस्ट एक्ट्रेस के लिए 5 बार फिल्म फेयर अवार्ड से नवाजा गया। साल 1998 तक काजोल ने बॉलीवुड की लीड एक्ट्रेस में अपनी जगह बना ली थी। साल 1999 में काजोल ने अभिनेता अजय देवगन से शादी कर ली। उनकी शादी के शुरुआती दिनों में कहा जाता था कि दोनों के अलग व्यक्तित्व के कारण उनकी शादी ज्यादा देर नहीं चल पाएगी, लेकिन आज भी 17 साल बाद दोनों साथ हैं और उनके दो बच्चे न्यासा और युग भी हैं। बच्चे होने के बाद काजोल ने बॉलीवुड से ब्रेक ले लिया। उन्होंने अपना सारा ध्यान अपने परिवार की ओर लगाया, लेकिन जब बच्चे बड़े हुए तो काजोल ने एक बार फिर फिल्मों का रुख किया। उन्होंने उसके बाद माय नेम इज़ खान, फना और दिलवाले जैसे सुपरहिट फिल्मों में मुख्य भूमिका अदा की। करियर के शुरुआती दिनों में कहा जाता था कि काजोल खुद ही अपनी प्रतियोगी है। उन्हें लोगों ने उनके शुरुआती दिनों में कुछ खास पसंद नहीं किया, क्योंकि काजोल का रंग सांवला था और उनके फीचर्स भी कुछ खास नहीं थे। लेकिन काजोल की धीरे-धीरे बढ़ती खूबसूरती ने उनके फैंस को उनका दीवाना बना दिया। काजोल ने अपने चुलबुले स्वभाव और अपनी अदाकारी से बॉलीवुड में अपनी जगह बनाई और लोगों को अपना दीवाना बना दिया। देश और दुनिया की और अधिक खबरों के लिए देखते रहिए Jansatta डॉट कॉम।